अरे ये बाराथ है या भूदप्रेत का जमेला नहीं महारानी वो देखिए अपनी जामाता शंकर जी को श्वेद प्रिशप कर देखिए कितना सुन्दर और अनुपम रूप है उनका अरे कहा है वर्राजा को सुन्दर है यह नहीं सब कुरूपी कुरूप है सब कुरूपी कुरूप है बोड़ बूड़ बोड़ बोड़ अरे क्या है यहां जा कमना आदें? जिनि लवर्वर्वर्शचे मुंड माला उप्रेकु पर संसार बसाने, अपना संसार बसाने जाए पुले भटगारी भर्टनी सवारी भागती से जाहर चाने जिन संग विश्मु हर्षाए जूम्बिना रखिया वर्टनी देवर्शी जन्फुजी में दाए संकर्प दिया था जो समय को दिया आठ अपना बहुत न निभाले जैसा भेश निराला बली साज मुंड मला उप्र संसार बसाने अपना संसार बसाने जन्वाराथी बूचले है गणके संग बूचले है जन्वाराथी बूचले है गणके संग बूचले है तन्वाफुत रमाए माथ दिलक सजाए वैचले जो जगन से मिठाने जैसा भेश निराला बली साज मुंड मला बेकुखर संसार बसाने अपना संसार बसाने जन्वाराथी बूचले है जन्वाराथी बूचले है गणके संग बूचले है जो नमारे बारे जत्व दूचले है जो दूचले है अन्होनी विप्रताए आड़ जूशिया मनाए कैसा खेल रचा बिदना बे कैसा खेश निराला बली साज मुंड माला बेकुखर संसार बसाने अपना संसार बसाने रम्हा मंगला चार सुनाए पुष्क सभी कि दर बड़ साए आज मगला चार सुनाए पुष्क सभी कि दर बड़ साए ऐसा खेश निराला बली साज मुंड माला बेकुखर संसार बसाने अपना संसार बसाने जिम्रकन्या दान करेंगे मैना दीके भागे लेंगे शिर्षक्ती जब खोगे लेंगे जग कल्या होगा देव संमार होगा सच होंगे सब सपने सुहाने ज़वेश निराला बली साज मुंड माला बेकुखर संसार बसाने ओ अपना संसार बसाने अरे ये बाराथ है या भूदप्रेत का जमिला नहीं मारानी वो देखिए अपनी जामाता शंकरजी को श्वेद प्रिशब कर देखिए कितना सुन्दर और अनुपम रूप है उनका अरे कहां है वर्राजा को सुन्दर है ही नहीं सब कुरूपी कुरूप है सब कुरूपी कुरूप है भूद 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 ऐसे बते मैं संसारी कुरूप ओ योगी बापा सन्यासी देखे मर खटवासी कैसा जीवत साती चले अपनाने आपना संसार बसागे तारवदी से जाहरं चाहे बैको फैर रसंसार बसागे अपना संसार बसागे खुट मैं उस बूतनाद को अपने पुत्री नहीं दूगी पुत्री नहीं दूगी उस अगर को अपने पुत्री नहीं दूगी क्या हुआ चल हुआ सपड़ हुआ देवताओं रिशी मुझयों ने मिलकर मुझे चला है मुझे चला है मुझे चला है मुझे चला है अब क्या हुआ क्यों प्रलाप कर रही है प्रलाप नहीं करू तो और क्या करू आप सबने मेरे साथ चल किया है मुझे शिव का सुन्दर हुआ सुन्दर वर्णन सुना कर सहमत कर लिया पर मैं ऐसे बूटनाथ को नहीं दूंगी महारानी इस शुब घड़ी में ऐसे अपशब क्यों कह रही हो उस बायानक भूटनात को अपनी पुत्री नहीं दूंगी नहीं दूंगी नारायर, नारायर व्यथा कि कोई बात नहीं है महारानी मैना देवी शांत हो जाएए आप शांत हो जाएए कि बेकुंटना मेरे मन में मेरे जीवन में आशांती पैदा हो चुकी है मैं कैसे शान्त हो जाओं नाराय नाराय मैं नारानी शुब अवसर पर आशांती की चरचा आपको शुभा नहीं देती इसका कारण मैं नहीं हूं देवरिशी मुझे दिलाया गया विश्वास है जो अब असत्य हो चुका है महारानी कहीं कुछ भी असत्य नहीं है तो फिर सत्य क्या है अभी अभी मैंने जो शिव का रूप देखा है क्या वो सत्य है यदि वू सत्य था तो मुझे स्वीकार नहीं है मुझे कहा गया था कि वो तीन लोग से नयार एक चल गया है। तुम्हारे साथ चल करने से किस का हित होगा मैंअरानी सारवती तुम यहां क्योँ आयो हो न आती तोillas करती तुम इसे मुझे स्वर्ण न हनिकालती तो मैं ये यह क्यों आती अभिजे अज्वर्व निखालने का कोई चाव नहीं है पारवती पर मैं देखती आखों से तु ब्रहम करें चलकर देखुब मोगा हो भारियों हो जायेगा कि एक बार मुझे ख्यों होता है तूझघा किसी अजय को यूHello the patriya 10 को को क्षन कर नहीं है और तुम्हें डिया है को बारी पुतरी पार वती ऑन운 और भगवान शिव को शंका रहत मन से देखो तब सभी कुछ पश्ट, सुन्दर, अश्रेष्ट लिखेगा हा मारानी मैना, शंका का वर्ण काला होता है यह मन की आँख पर चड़ जाए तो सब कुछ काला और कुरूप दिखाई देता है आपने क्या मेरे साथ कोई नया चल करने की योजना की है मैना रानी, क्या मैं तुम्हार साथ चल करूँगा वे कुणपती, आप पूजनीय है, आदर नीय है मैं सपष्ट कहने की दृष्टा की शमा चाहते हूँ पर सत्य तो यही है, कि देवताओं के हित के लिए अनेक बार आपने असुरों के साथ चल किया है केवल असुरों के साथ, देव और मानव के हित में ऐसा तो मैं भविशमे भी करता रहोगा परन्तु तुम्हारा संबंध तो असुरों से नहीं है इसलिए तुम्हारे विशय में हित की ही बात सोची जा सकती है और तुम्हारा हित इसी में है कि तुम शिवशंकर के सत्य Σवरूप को जानो और मानो शॴLabarilyृृ選ु इस्वरूप मुझे अपनी नई अपनी पुत्री पार्वती के हित की चिन्था क्या मेरी पूल सी कॉमल पुत्री पार्वती उस भयावय भूतनात मैंना रानी जिस पुत्री के हित और मुह में पढ़कर तुम बार बार भोलेनात को अपशब्त कह रही हो उस पुत्री से भी तो पूछ लो कि उनका रूप कैसा है क्या हम सब पार्वती का आहित सोच भी सकते हैं यदि भोलेनात का रूप विक्राल होता तो जगत की चिंता करने वाले श्रीहरी विश्णू सुवयम इस विभाह से चिंतित होती है यदि अकória तुम्हें उश्वास नहीं है तो अपनी पुत्रि पारवती से सत्य जान लो क्या वह भी तुम्हारे साथ चल करेगी कभं heute की मान कर दीखनक पर चल कर एक बार वर्ला जाको देख्लो हाँ एक बार जाके देखनो psychology मैं जो देखा था अहंकारी मन और शंका के दृष्टी से देखा था अब अपनी पुत्रे के पती अपनी जामाता और वर राजा के मंगल रूप को देखकर तुम्हें सब कुछ सत्य और सुन्दर दिखाई देगा हाँ मैनारानी यदि मन और दृष्टी में सुन्दरता हो तो सब कुछ सुन्दर दिखाई देता है मैनारानी जामाता की अगवानी के लिए तुम्हें शीकर ही दोहर को पहुंचने चाहिए कि जामाता की अगवानी वे स्वागत स्वयम वधू की माता ही करती है अब आप विलम बना करेंगे विज्या तुम तुम सब जाओ और जाकर जामाता राजा की दिलत और स्वागत की तेयारिया करो चराचर पती कैलाश नाथ भगवान शिवशेंकर का मेना कि स्वागत करता है रभू मेरा प्रणाम स्विकार करीं किनर और कंदरहों की सुन्दरता भी तुम्हारे इस रूप के समक्ष दुछ है, फिर मैंने तुम्हारा वो घ्रयानक रूप कैसे दीट लिया, बहुत था। वो तुम्हारे मन का ऐसा पुर्ड जिसने अहरता के कर्द से जल की। तुम्हें जो देखा वो सक्ष्ट्य नहीं और जो असक्ष्य था वही तुम्हारी शंका, अख्रम और आहुंकार के कारफों में दिखनी। ऐसा इसलिए हुआ कि रानी होने के अभिमान ने तुम्हें पकड़ रहता और तुम्हारी दृष्टी के घ्रहना भाग में उझे जगड़ रहता यदि ये जगड़ पकड़ नखुती तो मैं तुम्हें पहले भी ऐसा ही दिखने देता जैसा अब दिखने देता अर्था मेरा ही दोष्ट था हाँ, लीला मेरी थी और दोष्ट तुम्हारा था तुम्हारा आशंगित मन ऐसे ही द्रिश और आकरिभिया देखने का इच्छ जो तुम्हारे भ्रम, एहमकार और असत्य को संतुष्ट कर सके जो कुछ तुम्हारे देखा, वो तुम्हारी कुशंकाओं का पने बिम्भू झांने झाल, वो तुम्हारे देखास झाल, शो तुम्हारे ठान ड़ी झाल, याल, ऊ το जोड़त दोड़नी का तुम्हारा मोहारे जो फबonneश ऑने मेरी टारे दो संतुछ अजय जा सकता है क्या काम बेद अपनी तुले जैसा सुदर है अरियो चम्ला काम देव दुले जैसे नहीं दुले राजा काम देव जैसे सुदर है चुकर चुक कहा भोले ना सानन्त रूप और कहा बेचारा काम देव देखती नहीं दुले का मनुखारी रूप समाने रहा आउप्पु में कुछ भी कहो हमारी सक्षी पार्वती है बड़ी भागिशाली जिसे ऐसा सुन्दर सलोना रूपवान बर मिला है प्यूरी केवन हमारी सक्षी भागिशाली है शिवशंकर भागिशाली नहीं है जिन्हें पार्वती जैसी गुढवान, रूपवान, सुशीर और सौमेवधु मिली है मेरा दैवयूता सुधा मधुमई सच्छांतिदा मात्रुका तद्वद्दै वयूतो हिमाचलैती साक्षाथ्स्पटी कांपिता सार्धं प्रकृति वैभवादि विषदै सारंध युत्तै हिस्वरै कथ्यंते शिवत पार्वती सुखकर पूयाच्छा मंगनम् आदव भूत पतिही अउम मिलितो ओंकार व्याहार्यते एकोहं बहुस्याम भवनतयां धात्रुहरी निर्मितो पस्चाद विष्वसमारत प्राकृत जना संपाधिताः शंकरेही सोयं शैवं विवाहियतेच्च प्रकृतिं भूयाच्चदा बंगरम् शांतम् पद्मासनत्थम् शशिधरम कुटम् पंचवक्त्रम् त्रिनेत्रम् शूलं वज्जं कृपाणं त्रिशूलं अपियतं दक्षिनागे वहंतं नागम् पाशं चघंतां दमरुका सहितं चांकुशां वाम भागे नागम् लंकार युक्तं स्पटी कमण निभं पार्वतीशं नमावी कि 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 कन्या दान के विधी पूर्ण करने के लिए कन्या का पिता वर्से उसका कुल गोत एवं पिता का नाम साथ ही वेद एवं शास्त का ज्यान पूछता है अतय आप वर्से इस विशह में पूछें जो अग्यगुदेव वर्राजा मैं आपसे अनुरूद करता हूँ कि आप ख्रपा करके अपने कुल गोत्र पिता का नाम पग्यान के विशेय में विस्तार पूर्व पताम ह्माले राज ये आप कैसा विचितर प्रश्चत पूछ रहे है trai ॹैसा ही धिवशी जैसा कञ्या का पिता कन्यादान के समें वर्राजा से वित्हिन हंुसात करता है नराई नराई हिमालय राज ना तो देवी पार्वती साधारन कर्या है ना ही भगवान शीव साधारन पुरुश यहाँ ऐसे प्रश्वों की विधी अवश्यक नहीं है पर देव रिशी कार्य तो विधि के अनुसारी होगा प्रिशिवर संपूर्ण कार्य विधी के हनुसार ही हो रहा है विधी का पालन सुविधा और स्थिर्था उत्पन करने के लिए किया जाता है परंतु यदि विधी और सुविधा और स्थिर्था उत्पन करती है तो प्रसंग और आउसर का विचार करते हुए उसे एक और किया आपको अपत्ति क्या है नारायर नारायर रिशीवर आप इनके पिता का नाम पूछना चाहते हैं जो संपूर्ण जगत के पिता है जिनके होने से बूर्व किसी का होना संभव नहीं हुआ और जिनके होते हुए सब कुछ शेष रह जाएगा उनके पिता का नाम पूछना चाहते हैं आप तो सुनो, उनके पिता का नाम परंपिता ब्रह्मा जी भी नहीं बता सकते मुझे एक्ष्यमा करें परंपिता, परं तो क्या आप शिव जी के पिता के विश्व में कुछ बता सकते हैं? श्री हरे विश्व आप, क्या आप जानते हैं कि शिव जी के पिता कौन थे? विश्व गर्णा का आरम तो एक से होता है, एक के पश्चा दो और दो के पश्चा तीन, परंतु आप मुझे ये बताएं कि गर्णा में एक से भूर क्या है? बताये रिश्वर कि गर्णा का अंतिन अंक क्या है? परम सत्ता यदी अपने सगुन रूप में प्रकट हुई है, उसका आर्थ ये नहीं कि वो अपनी निर्गुनता खो बैठी इसे हैं परी हुआि महैश्वर्त सभी कुल गोत्र शे परें पऱात परब्रम है? यह गोत्र हीन होकर भी सर्वस्रेष्ट गोत्रवान है यह कुल हीन होकर भी परम्कुलीन है तथा सर्वत्हा निर्गुण होकर भी सगुणवान है इनसे घर्थ के पश्ट पूछना ही घर्थ प्रिशिवर तनिक अपने द्रिष्टि मुठा कर देखिए शिवजी के उस मुख महनल के उस तेज पुंज को जिसका नो को यादी है न अंत अजय को सार्व भौब है कर उस्त्रेश्ट परम सत्य परम प्रम्व परमपिता परमेश्वर का भी भला कोई पिता हो सकता है चमा करें चमा चमा करें शिवशंकर मुझसे बहूल हो गई परमपिता प्रम्व देर शिरी हरी विष्णू मैरीत विधी एवं ओप्चारक तामने ये विराड़ सत्य भूल ही गया था रिशिवर मेरा विचार है आगे की विधी अब आप प्रून करें अधिक विलम उचित नहीं अवश्य अवश्य आरंब करें प्रीजर थाओ सब आगे की विधी टनला ही प्रून अवश्य आप। औरी आप प्रून झाल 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 इमाम कन्याम शुद्धम अहंदादामी परमेश्वरा भाग्यार्तम त्वं परिक्रया प्रसीद सकलेश्वरा इमार्तम परिक्रया झाल झाल आज कैलाश पती की पत्मी बन गई अब ये हिमालय भवन छोड़कर कैलाश चली जाएगी हाँ हाँ हमारी महारानी अब अकेली रह जाएगी मैं नारानी पुत्री का विवा जगत केश रेश्ठवर श्रीशेव भगवान से आनन्द पुर्वत और निर्भीगने संपन्न हुआ है पुत्री का आयुशे सुखमय है तुम्हें तो इससे अतिप्रसन्न होना चाहिए पर तुम उदास हो क्यों भला? पुत्री का वियोग ऐसा ही होता है देवी लक्ष्मी जिस मा की पुत्री सदा सदा के लिए अपनी पती के घर जा रही हो उसके हिर्दय के क्या दशा होती है यह तो केवल मा ही जान सकती है पर ये तो होता आया है और होता ही रहेगा कन्या को माता पिता का ग्रह त्याग कर पराय घर जाना ही पड़ता है पुत्री का भावी जीवन सुखी हो माता पिता के लिए यही सबसे बड़ा सुख है दुख ना करो महारानी हर्ष और उल्लास की साथ पुत्री को विदा करो नारायन, नारायन, नारायन श्रीमन नारायन, नारायन, नारायन नारत, तुम यहाँ क्या करता, मैंना रानी का दुख मुझे यहाँ खीच लाए परन्तु आपके दुख का कारण क्या है पूत्री का व्योगी दुख का कारण है नारत कहीं आप इस कारण तो दुखी नहीं कि पगवान शुव शंकर आपकी पूत्री के लिए आयोकिवर है नहीं देवरिशी नहीं, कदा भी नहीं शिव जी तो संसार के शरेश्ट वर है मेरी पुत्री पार्वती, उनके साथ सदेव सुखी रहेगी मेरे मन में उनके प्रती जो शंकाएं थी, उसी कारण में दुख पाती रही है पर अब सब कुशंकाएं समाथ हो चुकी है देवरिशी तो फिर तुम दुखी क्यूं हो, प्रसंदता पुर्वक अपनी पुत्री को विदा क्यूं नहीं करती है तुम्हें पुत्री मोह है और तुम्हारी पुत्री भगवान शिवशंकर पर मोहित है विवाहा पश्चाद, तुम्हारे मोह का नहीं, इनके मोह का अधिक महतु है, आता है, मोह त्याग कर, प्रसंदता पुर्वक अपनी पुत्री को उभिदा करो मैं मा हूँ न, पुत्री का मोह कैसे त्याग दू अपने रिदय के अंश को अलग करके विदा करना असन ही है, मेरी पुत्रिया मेनारानी, पुत्री को सहर्ष विदा करों हाँ, समस्त देवगण प्रतिक्षा कर रहे हैं अब बारात विदा कर दीजिए, अब अधिक विलम उचित नहीं नाराय, नाराय चलू मेनारानी अपुत्री वुत्री मेरी पुत्री उआ कर दो कर दो कर दो कर दो Jaya! लेवी पारवति की Jaya! लोरी शंकर की Jaya! लाइश्पति-शिप्षंकर की Jaya! नाओड़ी पारवति- लाइश्पति-शिप्षंकर की Jaya! झाल झाल